Hello and welcome to the studio members. Tata Motors को आज के दिन हम trade कर रहे हैं। ऑलरेडी हमने इसके अंदर अपनी पोजीशन बनाई है 1400 क्वांटिटीज़ के साथ में। सो, अभी थोड़ी देर में हम इसकी पोजीशन बुक ओपन करेंगे एंड उसके पहले डिस्कशन करेंगे टाटा मोटर्स को लेकर के इसकी एनालिसिस क्या है, क्योंकि आज का ये जो वीडियो होगा कोशिश करेंगे हम आपको कि टाटा मोटर्स के माध्यम से हमने टाटा मोटर्स को कैसे trade किया है, इसके माध्यम से किसी भी एक स्टॉक को अगर आपको एनालाइज करना है तो आप किस तरह से उसको एनालाइज कर पाओगे। इसके अंदर हमने अपनी एंट्रीज़ की कंफर्मेशंस कैसे ली, हमने स्टॉप लॉसेस की कंफर्मेशंस कैसे लगाए। अच्छा, जब हम स्टॉप लॉस और एंट्रीज़ की कंफर्मेशंस की बात करते हैं तो इसके अंदर आप एक चीज़ ये भी नोट करिएगा कि जितनी भी trade हम एग्जीक्यूट करते हैं या जिस जिस भी तरह से हम trade एग्जीक्यूट करते हैं, कभी-कभी क्या होता है हमें किसी तरह के कंफर्मेशंस की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम स्टॉक को देखते हैं, लाइक अगर आप पास इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस था, उसके अंदर भी देखिए एक ऑर्डर हमने लगाया था, लगाने के बाद वो कैंसिल हो गया बिकॉज हमारे प्राइस पर वो नहीं मिला, तो उसको भी कैंसिल कर दिया। इसी तरह से क्या होता है, हम एक क्या पॉइंट आपको समझाना चाह रहे हैं कि कोई कोई stocks ऐसे होते हैं क्योंकि अब लगातार आप trade करो, आप लगातार काम कर रहे हो, तो कुछ कुछ stocks ऐसे मिलेंगे देखते ही आपको लगेगा ये गिर सकता है। इसी तरह से जब हम टाटा मोटर्स को trade कर रहे हैं, इसके अंदर लोअर टाइम फ्रेम्स की कंफर्मेशन बहुत अच्छी थी। हायर टाइम फ्रेम पर एक चीज़ देखिए, इसमें चलिए ट्रेड बुक अपनी ओपन करते हैं पहले, espresso login, so position book देखते हैं। पोजीशन बुक में देखिए 1400 क्वांटिटीज हमने ऑर्डर हमारा चल रहा है चार सौ नब्बे रुपये तीस पैसे पर एंड दो रुपये का मेरा स्टॉप लॉस इसके अंदर। टाटा मोटर्स पर आ जाते हैं फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, चार सौ नब्बे रुपये तीस पैसे पर अपनी एंट्री है एंड स्टॉप लॉस जो इसके अंदर लगा है मेरा चार सौ बानवे रुपये तीस पैसे का। सो ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। ऑर्डर्स में देखिए आपको यहाँ पर तीन ऑर्डर दिखाई पड़ेंगे, जो कि इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस का हमने बोला था। 3350 क्वांटिटीज़ का ऑर्डर लगाने के बाद में उसको कैंसिल करना पड़ा बिकॉज 205.85 ये मेरी डिमांड थी, हमें इसी पर चाहिए था। उसके बाद अगर हम लेते तो हमको थोड़ा सा महंगा वो पड़ेगा, तो हमने माल उठाया नहीं अपना, वहाँ से कैंसिल कर दिया। फिर टाटा मोटर्स हमको देखा, टाटा मोटर्स भी मेरी वॉच लिस्ट में ही था। सो टाटा मोटर्स को हमने यहाँ पर अपना trade एग्जीक्यूट किया और अपने प्राइवेट ग्रुप के अंदर trade एग्जीक्यूशन से पहले ही इसको शेयर कर दिया। एंड यहाँ पर जो स्टॉप लॉस हमने लगाया हुआ है चार सौ बानवे रुपये तीस पैसे का मेरा स्टॉप लॉस है फोर्टीन हंड्रेड क्वान्टिटीज़ का। ओके, एंड आई बुल को अगर हम लोग देखेंगे, सो इंडिया बुल देखिए, इंडिया बुल भी ठीक ठाक ही नीचे की दिशा में ये जा रहा है। कंफर्मेशन हमको थी, आज की जो कैंडल है ये हायर टाइम फ्रेम के किसी एक सपोर्ट को इसने ब्रेक किया था प्रीवियस। जैसे ही हमारा ये सपोर्ट ब्रेक हुआ था इसके अंदर हमने अपनी एंट्री ली थी, कैंसिल कर दी फिलहाल, वो दूसरी बात है। मूवमेंट इसके अंदर ठीक ठाक ही हो रहे हैं एंड टाटा मोटर्स भी कम नहीं है, देखिए अच्छे मूवमेंट इसके अंदर हो रहे हैं एंड प्रॉफिट्स भी आपको बढ़ते हुए नजर आएंगे। सो ऑर्डर बुक अपनी एक बार हम लोग रिफ्रेश कर लेते हैं। परफेक्ट। एंड अभी चलते हैं पोजीशन बुक में। ओवरऑल इस वक्त का जो प्रॉफिट चल रहा है एट थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़ के लगभग हम लोग प्रॉफिट में बने हुए हैं। दो रुपये का स्टॉप लॉस है, एक ठीक ठाक ही स्टॉप लॉस है। सो ये तो बात हो गई ऑर्डर्स की एंड मोटा मोटा अपने higher and lower time frames. अब यहाँ पर आ जाता है मेन पॉइंट, मेन चीज़ कि कहाँ से ये गिर रहा है और कहाँ तक जा सकता है। क्यों टाटा मोटर्स को आज के दिन हम trade करें, इसको हमने कल क्यों नहीं trade कर दिया। टाटा मोटर्स को जब आप लोअर टाइम फ्रेम पर देखोगे, इसके अंदर एक्चुअली वॉल्यूम्स ठीक ठाक आई हैं। प्रीवियस डे की कुछ काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट आज के दिन हुए। सिर्फ और सिर्फ वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो जाने भर से काम नहीं चलेगा। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट के साथ साथ में वो स्टॉक भी आपको एक सही डायरेक्शन में, एक सही जगह पर चाहिए। सो, अगर हम इस चीज़ का क्वेश्चन करते हैं कि वाई हमने क्यों अपने इस स्टॉक को trade किया, तो टाटा मोटर्स के अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं और ये हमको एक सही लेवल पर मिला है। अब वो लेवल क्या है? हाई टाइम फ्रेम पर जब आप प्राइस को देखोगे, ये जितने भी फिलहाल लेवल्स हैं उनको सबको कर देते हैं डिलीट, जिससे कि आपको चार्ट समझने में थोड़ी सी आसानी हो। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, बिकॉज जितना एफर्ट हम लगाते हैं आपको ये सारी चीज़ें बताने में, समझाने में, हमें नहीं लगता कि कोई और यूट्यूब चैनल या कोई और आपको इस तरह से Price Action को समझाएगा। बहुत मेहनत लगती है सब करने में, बट उतनी अच्छी तरह से आपसे हमको रिस्पॉन्स नहीं मिलता है। आपसे रिस्पॉन्स मिलेगा तो और ज़्यादा एफर्ट हम इसके अंदर लगाएंगे। ओके, ये सब कुछ आपके सामने चल रहा होता है। जैसे वापस से हम चलेंगे अपने हायर टाइम फ्रेम पर, देखिए मूवमेंट ठीक ठाक आ रहे हैं एंड प्रॉफिट्स भी यहाँ पर ऑब्वियसली, ऑब्वियस सी बात है, प्रॉफिट्स भी इंक्रीज होंगे। इसको चलने देते हैं एंड हम लोग बढ़ते हैं charts के ऊपर। आप यहाँ पर देखिए कि प्राइस, अच्छा एक चीज़ याद रखिएगा कि हाई लोअर टाइम फ्रेम्स के अंदर मॉर्निंग में इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होने के साथ साथ हायर टाइम फ्रेम पर ये स्टॉक हमको एक सही रेंज पर मिला। वो रेंज क्या है? प्राइस जब एक ट्रेंड में नीचे गिर रहा था और जब ये एक ट्रेंड में ऊपर जा रहा था, तो कहीं ना कहीं इसने कुछ ना कुछ एक सपोर्ट बनाया होगा जहां से प्राइस ऊपर गया है। सिंपल सी बात है, प्राइस अगर गिरेगा और गिरने के बाद में जब ये ऊपर की दिशा में जाएगा, यानी कि ये सपोर्ट, और अगर अप से डाउन साइड की तरफ गिरा तो कहीं ना कहीं तो इसके रेजिस्टेंस बने होंगे, जैसे कि ये रेजिस्टेंस हो सकता है, ये रेजिस्टेंस हो सकता है। अगर गिरेगा तो किसी रेजिस्टेंस से और अगर ऊपर जाएगा तो किसी सपोर्ट से। यहाँ पर हम लोग कोशिश करते हैं सपोर्ट्स फाइंड करने की, जितना भी कम समय में अच्छे से अच्छा होगा आप लोगों को एक्सप्लेन हम करने की कोशिश करेंगे। सो एक तो ये हाई हो गया, एक ये लो हो गया एंड अगेन ये हाई हो गया। अब देखिए दो लेग्स यहाँ पर हमने ड्रॉ कर लिए अपने, एक लोअर और एक अपर। अब ये अप से डाउन में प्राइस ने कहाँ कहाँ पर हर्डल्स लिए होंगे, जैसे कि यहाँ पर हम दो तरह के हर्डल्स देख पा रहे हैं। एक तो प्राइस जब नीचे की दिशा में गिरा तो ये एक ग्रीन कैंडल बनी। ये ग्रीन कैंडल क्यों बनी? क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट्स होंगे, जिस वजह से ये ग्रीन कैंडल बन गई। एक दिन इसने ग्रीन कैंडल बनाई और अगले दिन प्राइस मेरा वापस से नीचे की दिशा में गिर गया। फिर से देखिए ग्रीन कैंडल बन गई, क्यों बनी? क्योंकि एक सपोर्ट होगा। और वापस से देखिए जब मेरा प्राइस अप साइड की तरफ गया है तो रेजिस्टेंस को ब्रेक करते हुए गया और लेटेस्ट ग्रीन कैंडल जो सबसे लास्ट ग्रीन कैंडल बनी थी हमारी वो ये वाली थी, यानी कि ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट था।
जैसे कि यहाँ पर प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा रहा है तो इसने एक ही ग्रीन कैंडल बनाई। अब अगर प्राइस को ऊपर की दिशा में जाना है तो क्या करना होगा, इस ग्रीन कैंडल का हाई ब्रेक करना होगा ना। यहाँ से प्राइस क्या कर रहा है, इस ग्रीन कैंडल का लो ब्रेक कर रहा है। इस ग्रीन कैंडल का हाई ब्रेक करने की बजाय प्राइस मेरा इस ग्रीन वाली कैंडल का लो ब्रेक कर रहा है। सिंपल सी चीज़ है, समझने में आसान है, प्रैक्टिस जब करने जाओगे तो बहुत ज़्यादा चांस है कि यहाँ पर थोड़ा बहुत आपका पेशेंस मार्केट टेस्ट करेगी, आपको भी समय देना पड़ेगा। तो जितनी आसानी के साथ हम आपको ये बता रहे हैं, एक्चुअली उतनी आसानी से हमने इसको सीखा नहीं है, बहुत सिंपल वे में आप लोगों के साथ हम इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। ग्रीन कैंडल के लो के नीचे हमारा प्राइस निकल गया। सिंपल सा लॉजिक है, अगर प्राइस को ऊपर की दिशा में जाना है तो अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करना चाहिए प्राइस को। जब इस ट्रेंड को कंटिन्यू नहीं करके प्राइस अपने ट्रेंड में नीचे की दिशा में गिर जाएगा तो हम इसको मान सकते हैं कि प्राइस मेरा गिर सकता है। चलिए यहाँ पर एक बार देख लेते हैं कि इसके अंदर मूवमेंट क्या है। Eight thousand, eight thousand rupees लगभग, चलिए चल ही रहा है, ठीक ही है अभी तो। प्राइस ने कल के दिन अपनी थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी के लो के नीचे क्लोजिंग दे दी। इस लाइन को याद रखिएगा, वीडियो अगर स्किप कर दोगे तो समझ में नहीं आएगा आपको कि कौन सी लाइन कहाँ से डिराइव हो गई है या किस लाइन को किस कैंडल के थ्रू हमने ड्रॉ किया है। वीडियो बिना स्किप किए हुए एक एक चीज़ समझने की कोशिश कीजिए। अब वापस से हम चलेंगे फाइव मिनट पर। कल प्राइस उस रेंज के नीचे क्लोज हुआ, उसके बाद में आज हमारा प्राइस उसी एक पॉइंट से रिजेक्ट हो गया और अब ये नीचे लोअर लोज और लोअर हाइज फॉर्म कर रहा है। तो शुरुआत से लेते हैं, इस स्टॉक को हमने trade क्यों किया था, क्योंकि इसके अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए थे और ये स्टॉक हमको एक सही लेवल पर, एक सही रेंज पर मिला। ओके, उस रेंज को हमने डिफाइन किया। अभी रेंज पर आ जाने के बाद में इसके अंदर हमने अपने कंफर्मेशंस लिए, हम इसके अंदर एंटर कहाँ पर कर सकते हैं, एंटर करने के बाद में हम इसके अंदर स्टॉप लॉसेस कहाँ पर लगा सकते हैं। जब प्राइस मेरा अप से डाउन साइड की तरफ गिरा तो प्रीवियस डेज में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक सपोर्ट्स फॉर्म हुए होंगे। प्राइस ने अप से डाउन साइड की तरफ ये जो मूवमेंट दिखा है, यहाँ पर जो हमको लो दिख रहे हैं वो ये वाले पॉइंट्स दिख रहे हैं। इस एक पॉइंट के पास में मेरे लोज हैं, यानी कि प्राइस ने एक स्विंग ये लगाया और अगला जो इसके नीचे स्विंग लगा था वो ये वाला था। क्लियर है ना? ये दो स्विंग हमारे लगे और आज भी मार्केट ने उसी रेंज से ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस को फॉर्म किया। अब ये जो रेंज हमारी दो लाइंस बन गई, अच्छा ये वाली जो लाइन इसका कलर चेंज कर देते हैं, ये हायर टाइम फ्रेम की रेंज है अपनी। कल के ये दो स्विंग्स लगे एंड अब मार्केट ने क्या किया, जो कल का लो था उसको भी क्लोज कर दिया, नीचे की दिशा में ब्रेक कर दिया, विथ volume ब्रेक किया गया। ये देखिए वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट हुए इसके अंदर, वॉल्यूम्स को क्लोज कर देते हैं। अब प्राइस जब मेरा नीचे की दिशा में जाने लगा तो किस कैंडल ने ब्रेक किया था, 940 की कैंडल ने। हमने जस्ट क्या किया है, 940 के नीचे अपनी एक कंफर्मेशन ली और यहाँ पर जो हमको प्राइस मिला पॉइंट थ्री जीरो नब्बे तीस, ओके एग्जैक्ट ये अपना एंट्री का पॉइंट बन गया जहाँ पर अपनी एंट्री हो गई। जब प्राइस नीचे निकलने लग गया था तो four nine zero point three zero पर अपनी एंट्री हो गई थी। एंड स्टॉप लॉसेस के लिए हमने क्या किया, ये जो ऊपर वाली लाइन है इसका ध्यान रखिएगा, ये जो ऊपर वाली लाइन है जस्ट यहीं पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया four nine two point three zero पर। ये प्रीवियस डे का स्विंग था, इसी की थोड़ी सी मदद ली, 20 पैसे रेट हमने इसका कम कर दिया और यहाँ पर अपना trade एग्जीक्यूट कर दिया four nine zero point three zero पर। इससे क्या हुआ कि मेरा मैनेजमेंट बना रहा। इसके अंदर करीब आप देखोगे तो सत्ताईस से अट्ठाईस रुपये का मेरा रिस्क है, अट्ठाईस रुपये के लगभग का रिस्क है, दो रुपये का मेरा स्टॉप लॉस है, फोर नाइन जीरो थ्री जीरो पर अपनी एंट्री है, four nine two point three zero पर अपना स्टॉप लॉस है। सिंपल वे में हमने आज का ट्रेड आपको अपना एनालाइज करके दिखाया है, एकदम सिंपल वे में अपना ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया है। कोई इसके अंदर रॉकेट साइंस नहीं है। थोड़ा सा समय दो मार्केट में सब कुछ आपके सामने होगा, सब कुछ आपके सामने होगा। अभी ट्रेड अपना चलने देते हैं एंड अब हम इसके अंदर देखेंगे कि हमें निकलना कहाँ पर है। ओके, बिकॉज प्राइस के मूवमेंट्स काफ़ी ज़्यादा हाई हैं आज के दिन एंड इस वक्त इलेवन थाउजेंड रुपीज़ के लगभग हम प्रॉफिट में हैं। चलिए, कोई बड़ा मूवमेंट होता है इसके अंदर हमको एक्टिविटी करते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। सो Traders, टाटा मोटर्स के लिए ये एक सपोर्ट पॉइंट है। यहाँ पर अब जो हम एग्जिट करेंगे four eight zero point six five, जैसे प्राइस इस रेंज पर आएगा हम यहाँ से एग्जिट करने की कोशिश करेंगे। Four eight zero point six five हो सकता है four eighty point five zero पर पहुँच करके ये बाउंस हो जाए, या वहाँ तक ना पहुँचे उसके पहले ही ये निकल जाए। तो four eight zero point six five पर मे बी चांसेस को आना चाहिए, four eight zero point six five. चलिए यहाँ पर अपना ऑर्डर लगा देते हैं हम लोग, ऑर्डर बुक पेंडिंग, इसको कर देते हैं कैंसिल, पोजीशन बुक ओके। इसके अंदर एक अपना बाइंग ऑर्डर हमने लगा दिया है। यहाँ पर आप देखिए एक ऑर्डर हमारा कैंसिल है एंड बाई का ऑर्डर चौदह सौ क्वान्टिटीज़ के साथ चार सौ अस्सी पॉइंट पैंसठ पर लगा हुआ है। अगर डिस्कशन हम लोग कर रहे थे कि प्राइस हो सकता है उस रेंज पर जाओ टकरा के ऊपर चला जाए, तो देखिए क्या हुआ, four eight zero point six five पर जैसे ही टच हुआ ये ऊपर बाउंस हो गया। चीज़ का <laughs> खतरा बना रहता है। अब ये देखिए, ये जो नेचुरल नंबर्स होते हैं ना, नेचुरल पॉइंट्स होते हैं, ये अपना काम करते हैं। आप इसको देखो ना देखो, ये अपना काम कर जाएंगे। जितने डायमेंशन से आप मार्केट को देखोगे, मार्केट उतने डायमेंशन से आपको वर्क करते हुए नजर आएगी। आप चाहे जितना पढ़ लो मार्केट के लिए कम ही है, आप चाहे जितना एक्सपीरियंस होल्ड कर लो मार्केट के लिए वो कम ही है। हम इसके अंदर कोई भी थ्योरी लगा देंगे। अभी हम थोड़े दिन पहले जिस थ्योरी के साथ काम कर रहे थे तो हम कर ही रहे थे, अब आगे जो हम थ्योरी डेवलप करेंगे इसका मतलब ये थोड़ी ना है कि लास्ट थ्योरी या इससे पहले जिस थ्योरी के ऊपर हम काम कर रहे थे वो काम करना बंद कर देगी। अब आगे जो मेरी थ्योरी होगी ये लास्ट थ्योरी का और मेरा एक्सटेंशन होगा कि उसमें और कौन-कौन सी चीज़ें हम ऐड कर सकते हैं, मेरे लिए और हेल्प होगी। आगे बढ़ना है, लेकिन ये नहीं कि पुरानी चीज़ों को भूलते चले जाना है। पुरानी चीज़ें अपना काम करेंगी, उनको और मजबूत करने के लिए अभी आगे आपको नए नए स्टेप्स लेने पड़ेंगे। जैसे यहाँ पर देखिए, हमको मालूम है नेचुरल पॉइंट्स होते हैं, नेचुरल नंबर्स होते हैं, वो अपना काम करते हैं। अब अगर आज के दिन हमारा कोई और सिस्टम होता तो क्या हम इन नेचुरल नंबर्स को भूल जाएंगे? उनको भी याद रखना होगा, उनको भी साथ में लेकर के चलना होगा, है ना। यहाँ पर देखिए four eight zero point five zero ये पॉइंट्स हमने बोले थे, प्राइस देखिए वहाँ तक गया ही नहीं है। इसका लो कितना लगा है four eight zero point six zero, exact six zero का पॉइंट लगा, अब लो लगा है, दस पैसे से प्राइस मेरा बच गया, वहाँ पर नहीं गया। अगर हम चाहते तो यहाँ से हम एग्जिट हो सकते थे। ओके, वेट करेंगे four eight zero point six five, यहाँ पर क्या स्पार्कनेस होगी, एक बार में प्राइस अगर ब्रेक कर देगा तो अच्छा मूव हमको मिल जाएगा और वहाँ पर सस्टेन होने लग गया तो हम यहाँ से निकल जाएंगे। ओके, वेट करते हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है eleven thousand five hundred and fifty rupees का रन हो रहा है।
और निकलते हैं तो इन्फॉर्म करते हैं आपको। टाटा मोटर्स के अंदर से अब हम बाहर निकल चुके हैं एंड यहाँ पर देखिए जितने भी ऑर्डर्स लगे थे सारे के सारे हमारे फुल एग्जीक्यूटेड हैं और जो कैंसिल ऑर्डर्स थे वो सारे के सारे ऑर्डर्स हमारे कैंसिल है। कैंसिल लाइक कि मॉर्निंग में जो एक हमने आईबुल हाउसिंग फाइनेंस का trade एग्जीक्यूट किया था वो भी कैंसिल हो चुका है and stop loss order cancel है। और फुल एग्जीक्यूटेड प्राइस कौन सा है, जो अभी बाइंग ऑर्डर हमारा लगा हुआ था और जो हमारे सेलिंग्स का ऑर्डर थे। ओके, चार ऑर्डर्स हैं, सारे जितने भी ऑर्डर्स थे सारे के सारे हमारे निकल चुके हैं, एक भी क्वान्टिटीज हमारे पास नहीं बची है। एंड पोजीशन बुक में तेरह हज़ार पाँच सौ दस रुपये का प्रॉफिट हमारा एक डिसेंट सा प्रॉफिट है। आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए इनफ है। मार्केट का बहुत अच्छा मूव हमने आज के दिन कैप्चर किया है। एंड टाटा मोटर्स अगर यहाँ से कंटिन्यू करता है अपनी रेंज तो पाँच से दस रुपये की रेंज को ये और नीचे तक लेकर के जा सकता है। सो हमें इतना मालूम है कि हमारे जहाँ पर टारगेट्स थे, जहाँ पर स्टॉप लॉसेस थे, एंट्री थी, मेरा इतना काम था, हमको हमारा टारगेट मिला, हम जैसे बाहर निकल गए। अब इसके बाद में मार्केट को जहाँ भी जाना है जाए। तो आज का टाटा मोटर्स अपना एक हिट trade है, एक अच्छा trade एग्जीक्यूशन आज के दिन का रहा एंड थर्टी थाउजेंड का ओवरऑल प्रॉफिट रहा। इसको एक बार पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट, ठीक है। एंड अभी टाटा मोटर्स के साथ साथ हम लोग देखते हैं आईबुल हाउसिंग फाइनेंस। देखिए इसके अंदर भी मूव कितने बड़े बड़े मूव हैं। सो, अब हम यहाँ से बाहर निकल चुके हैं एंड अब हम मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। कोई भी अच्छा trade अगर मिलेगा सो उसको आप लोगों के साथ हम ज़रूर शेयर करेंगे। आप मेरा पब्लिक ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, उसमें भी हम बहुत सारे stocks शेयर करते हैं मॉर्निंग में, आप उसको एनालाइज कर सकते हो, उसके अंदर अपना डिसीजन ले सकते हो। Thank you and we will meet again.